नहटौर के ग्राम बैरमाबाद घड़ी में एक विवाहिता की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत, विवाहिता के परिजनों ने अपने दामाद पर हत्या का लगाया आरोप। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। जानकारी के अनुसार नींदडू के गांव चरमपुरी निवासी राजपाल की पुत्री रीना उम्र 32 वर्ष की शादी ग्राम बैरमाबाद घड़ी निवासी राजीव कुमार पुत्र टेकचंद के साथ 2012 में हुई थी। बताया जाता है कि आए दिन किसी न किसी बात को लेकर विवाद रहता था। इस विवाद के चलते प्रातः विवाहिता के परिजनों को सूचना मिली कि उनकी पुत्री की मौत हो गई है। परिजनों ने मौके पर पहुंचकर देखा, विवाहिता मृत अवस्था में पड़ी थी और गले पर नाखून व रस्सी के निशान थे। शव मौके पर छोड़कर विवाहिता का पति फरार हो गया। विवाहिता के परिजनों ने उसके पति पर गला घोंटकर हत्या करने का आरोप लगाते हुए पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बताया जाता है कि उक्त विवाहिता के एक नौ वर्षीय पुत्र भी है। विवाहिता की मौत होने से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। कोतवाल का कहना है कि शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। पीएम रिपोर्ट आने के बाद अग्रिम कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। नहटौर से जहीन अंसारी की रिपोर्ट।
क्या नाम है आपका?
करण सिंह।
कहाँ के रहने वाले आप?
नींदू चमरगिरी।
क्या घटना घटी है?
ये हमारी लड़की थी राजीव के घर में, तो राजीव ने जो है फांसी देकर हमारी लड़की को मार दिया।
शादी कब हुई थी आपकी लड़की की?
दस साल हो गए।
तो आपको कैसे मालूम पड़ा?
हमको इन्होंने फ़ोन किया है इसके हस्बैंड ने, और ये कहा है कि हम मैं काम पे से आया हूँ और लड़की मरी हुई पड़ी है आपकी। आके देखा तो यहाँ पे फांसी लगी हुई थी गले पे, तो गले पे निशान लगे हुए हैं सारे, रस्सी के भी हैं, नाखून भी लगे हुए हैं। तो इन्होंने आज जब हम यहाँ पे आए तो यहाँ पे पुलिस तैनात थी।
आप
तो हम ये चाह रहे हैं कि हमें अन्याय मिलना चाहिए।
पुलिस से शिकायत की आपने?
हाँ, पुलिस से पूरी शिकायत की हमने, लिखा पढ़ी सब हो रही है।
क्या इससे पहले भी कोई मामला हुआ है?
नहीं, इससे पहले कोई मामला नहीं हुआ।
कोई कोई परेशान रखते हो लड़की को?
लड़की परेशान तो रखता था ये, बहुत ज़्यादा परेशान रखता, जुआ जुआ खेलता था, दारू पीता था हर बार, और दहेज हर बात दहेज, मुझे ये चीज़ चाहिए, मुझे ये चीज़ चाहिए, और हम हर चीज़ देते चला इसको। हमने इसको इतना जेवर दिया कि एक बच्चे की शादी करने का पता नहीं चलने का, इतना भी जेवर दे दिया हमने इसको मांगने के बावजूद भी। फिर भी ये परसों हमारे यहाँ पे गए, परसों भी इन्होंने मांग करी जाके वहाँ से लड़की को लिवा लाया, लड़के को अपने वहीं पे छोड़ आया।
ठीक है सर।
समझे? दो बजे का रात को हमारे यहाँ पे लड़का आ गया वहाँ से, समझे?
ठीक है ठीक।
यहाँ के अब इतने सुबह हमें इस बात का सूचना दी।